हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो ये मेरा शिफ्टिंग का व्लॉग है। जब हम लोग मूव हुए थे तो मैंने उस टाइम पे ये क्लिप्स रिकॉर्ड की थी। ये मैंने कुछ सामान मंगवाया था शिफ्टिंग के पहले दिन और सेम दिन यूज़ करने के लिए। जो लोग शिफ्ट करने आते हैं उनको मैंने कुछ ठंडी चीज़ें, जूस, ड्रिंक्स वगैरह मंगवाए थे। और ये सारा सामान जो है मुझे अभी पैक करना है। मुझे लगता है मेरे घर में ना सबसे ज़्यादा किचन का सामान है जो मुझे पैक करना है। और सिर्फ किचन के ना चार या पाँच कार्टन बॉक्सेस हुए थे, इतना ज़्यादा सामान था। कुछ मैंने डिस्कार्ड कर दिया और कुछ मैंने पैक किया है। जो चीज़ें मैं एक साल में पास्ट वन ईयर में मैंने यूज़ नहीं की वो मैंने सारी डिस्कार्ड कर दी। और ये सारी मैंने क्रॉकरी वगैरह ऊपर के शेल्फ़ पे रखा हुआ था, वो सारा मैंने बबल रैप कर दिया इस तरह से। और every single thing individually bubble wrap करके मैंने आ, सारे बॉक्सेस में ला डाल दिए। और ये मैं अपने साथ लेके जाऊंगी गाड़ी में, क्योंकि ये शिफ्टिंग के वैन में डालेंगे तो वो मिस हैंडल हो जाएगा। तो कार्टन्स पे मैंने इंडिविजुअली ऐसे आ, लिख दिया था आ, कि किचन का है, रूम का है, तो नाम लिख दिया तो इज़ी हो जाएगा जब मूव होंगे तो। और बॉक्सेस को ना मुझे टाइम नहीं था तो मैं इस तरह से ना टेप लगा दिया तो इज़ी हो गया था। सेलो टेप लगा के उसको सील करके पैक कर दिया था। और ये अगर आपको याद होगा तो मैंने ये वॉलपेपर लगाया था इस पर काउंटर टॉप पे, बहुत मुश्किल से निकला था वॉलपेपर, वो भी मैंने निकाला। और जितना हो सके मैंने किचन ना क्लीन करके दिया है। और इस तरह से ओवन के ऊपर सारा ग्रीस हो गया था टोस्टर की वजह से, मैंने ग्रिल टोस्टर रखा हुआ था, तो अभी जो है मैंने सारा इसको भी क्लीन कर दिया है। और और किचन का सामान मैंने इस तरह स्टोरेज बास्केट में रख दिया है। जाते वक्त सिर्फ इस पर रैप करूँगी क्लिंग फिल्म या बबल रैप करके इसको टब ऐसे ही ले जाऊँगी। और यहाँ पे रूम की क्लीनिंग चल रही है। ये रूम जो है ख़ाली हो गया है ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट। बालकनी, रूम ये सब थोड़ा डीप क्लीन करना है क्योंकि अच्छी कंडीशन में देखे जाना है घर हमें। कुछ लोग होते हैं बहुत बुरी हालत में घर वापस करते हैं, जो अच्छी बात नहीं है। तो घर को बहुत अच्छे से क्लीन करके हमने दिया था। और ये राइस मैं ना बॉक्स में डाल रही थी ताकि मैंने सारी पैकेट्स खाली कर दूं, तो मैंने आ, दिखा रही थी ये सुरती कोलम राइस जो डेली उसके लिए यूज़ होता है, बहुत अच्छा राइस है। और यहाँ पे मैं अपना मेकअप का सामान भी इस बैग में डाल रही हूँ। ये बैग मैंने मंगवाया था ऑनलाइन, तो ये सारा सामान इसमें जाएगा। और ये हमारी कैट है, इसका नाम ओरियो है। इसको समझ नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है घर पे, ये लोग सारा सामान क्यों हटा रहे हैं, वो बिल्कुल शौक में है। एनीवेज़, मेकअप भी मैंने सारा पैक कर लिया है और ये ब्लश बहुत अच्छा है, मैंने सेंटर पॉइंट से लिया था, बहुत आ, सस्ते में मिला था, एसेंस का ब्रांड है, बहुत अच्छा है। और ये परफ्यूम भी बहुत अच्छा परफ्यूम है, लॉन्ग लास्टिंग है और रीज़नेबल प्राइस है इसकी। ब्लू लेडी है, रसासी ब्रांड का है। ये दो चीज़ें मेरी फेवरेट है, मैंने सोचा आपको दिखा दूँ। अच्छा, ये प्लांट भी हम लोग लेके आए थे आ, कुछ दिन पहले नए घर में यूज़ करने के लिए, वो इंशाल्लाह मैं सेटअप करके दिखाऊंगी आपको। और फ्रीज़र की चीज़ें मैंने इस तरह से हॉट एंड कोल्ड जो बैग होती है उसमें रख दिए सारे और लॉक कर दिए है बैग। बैग ऐसे ही ले जाऊंगी और वहाँ पे जब फ्रिज ऑन करूँगी तो डायरेक्ट सामान रख दूँगी, क्योंकि इससे ख़राब भी नहीं होगा, क्योंकि मेरे पास मीट वगैरह था तो ज़्यादा टाइम रखेंगे बाहर तो ख़राब हो जाएगा। तो ये कीप कोल्ड ना, ये चार घंटे फ्रीज़र का सामान जो है कोल्ड रखता है। और ये देखिए गाड़ी आ गई थी और शिफ्टिंग स्टार्ट हो गई थी घर की। बहुत सारे इमोशंस <laughs> थे मेरे दिल में, आप क्या बता सकते हैं। घर छोड़ना आसान नहीं है, लाइक मेमोरीज़ बन जाती हैं। बहुत मुश्किल था मुझे, ऑलमोस्ट मैं रोने वाली थी, लेकिन life goes on, move move होना था हमें। और लास्ट मिनट क्लीनिंग ना इतनी बाकी रह गई थी, इतना मैंने क्लीन किया फिर भी ना लास्ट तक भी क्लीनिंग का काम बच गया था। और ये देखिए सारा किचन खाली कर दिया, लेकिन फिर भी और भी सामान फिर पता नहीं कहाँ से आता जा रहा था। ये सारी चीज़ें हमें अपने साथ गाड़ी में लेके जाने वाली थी, जो मैंने रख ली थी अपने साथ। और दो ट्रक्स लगे थे हमारी मतलब चीज़ों के लिए, एक चली गई थी और एक यहाँ पे ये लोग ये लोग भी कुछ कर रहे हैं गाड़ी के साथ। एनीवेज़ उनके साथ ही हम लोग निकल गए थे अपनी भी गाड़ी लेके। फ्रेजाइल जो आइटम्स हैं क्रॉकरी के और जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की जो चीज़ें हैं, घर की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, सारी मैंने अपने साथ ले आई थी मैं। तो ऑलमोस्ट बस दस मिनट रह गए, हम लोग पहुंच गए हैं अपने नए घर। दुबई में ही है, कोई दूसरा एमिरेट नहीं है ये, दुबई में ही हम लोग ना दूसरे एरिया में शिफ्ट हुए हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि किचन की जो ऑर्गेनाइज़ मैं करने वाली हूँ उसकी वीडियो शूट करके आप लोगों के साथ शेयर करूँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कमेंट कीजिए। और हमारे से पहले जो ट्रक आ गई थी ना, तो उन लोगों ने सिक्योरिटी से चाबी लेके एक ट्रक जो है ऑलरेडी उतार दी थी, जिससे काफ़ी आसान हो गया काम। एक बाकी दूसरी ट्रक जो है बाकी थी, वो भी इंशाल्लाह हो जाएगी। बहुत जल्दी जल्दी काम किया उन लोगों ने। और यहाँ पे आ गए हम लोग हमारे घर। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, सब सही से हो गया। और मिक्स्ड फीलिंग्स हैं वो घर छोड़ने में और ये घर, नया घर एंटर होने में। <laughs> बहुत सारे इमोशंस। और ये हमारी कैट को इस तरह से बॉक्स में ना उसके लेके आए थे। वो बिल्कुल बेचारा परेशान था कि क्या हो रहा है। और इस तरह से बॉक्सेस पे ना सारे फ्रेजाइल किचन क्लोथ्स जो जो चीज़ें थी ना मैंने रखी हुई थी अंदर, ऊपर लिख दिया था मैंने, क्योंकि बहुत इजी हो जाता है कि मुझे हम पता चल जाता है कि कौन से बॉक्स में कौन सी चीज़ें हैं। तो सारा इन लोगों ने इस तरह से अरेंज कर दिया है। और ये सबसे पहले जो है मैट्रेस लगा रहे हैं हस्बैंड। और ये नेक्स्ट मॉर्निंग है, मैंने वीवा से कुछ चीज़ें मंगवाई हैं, स्नैक्स वगैरह बच्चों के लिए एयर फ्रायर में डाल के देने के लिए इजी हो जाता है। और नेक्स्ट डे बच्चों की स्कूल भी थी, हम लोग संडे शिफ्ट हुए थे तो मंडे स्कूल थी इन लोगों की, तो मुझे स्नैक्स वगैरह की ज़रूरत थी, तो कुछ चीज़ें मैंने अभी मंगवाई हैं। थोड़ा सेटल होके फिर प्रॉपर ग्रॉसरी करूँगी। ये लैडर जो है सीढ़ी हस्बैंड लेके अमेज़ोन से लिए थे, क्योंकि अभी बहुत काम है घर पे, वो ख़ुद ही करते हैं सारे काम, ड्रिलिंग, कर्टन्स लगाना, इस तरह के सारे काम वो ख़ुद करते हैं। तो सीढ़ी की ज़रूरत थी, वो मंगवाई थी। और ये मैट मैंने पैन एमिरेट से लिया था, तो पहले ये लगा दिया है। <laughs> और यहाँ पे हम लोग आए थे कारपेट लेने के लिए, घर के लिए एक कारपेट चाहिए था। ये वाला शॉप जो है मैंने सुना था बहुत रीज़नेबल प्राइसेस हैं, तो मैं जब गई तो मैं बहुत हैरान हो गई क्योंकि काफ़ी रीज़नेबल इनकी प्राइसेस थी। बहुत सस्ते कारपेट्स थे सारे, मतलब हर साइज़ में अवेलेबल थे यहाँ पे, छोटे बड़े और सबसे बड़े एक्स्ट्रा लार्ज सारे साइजेस थे। और प्राइसेस भी ना टू हंड्रेड के अंदर ही थी इसकी प्राइसेस भी। और बहुत अच्छे अच्छे कारपेट्स थे इनके पास और पूरे साइजेस अवेलेबल थे। मैं तो शॉक हो गई क्योंकि मॉल्स वगैरह में बहुत महंगे होते हैं कारपेट्स यूजुअली, लेकिन बहुत अच्छे कारपेट्स और बहुत अच्छी प्राइसेस में। तो अगर इस लोकेशन का अगर आपको पिन चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, मैं अपनी आईडी यहाँ पे मेंशन करूँगी। और घर के लिए ना सोफ़े, सोफ़ा, कारपेट और कुछ चीज़ें लेनी थी क्योंकि हमारे सोफ़े बहुत ख़राब हो गए थे जो ग्रे वाले थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप प्राइसेस 129 में आपको टू बाई थ्री का कारपेट मिलेगा, बड़े साइज़ का, जो स्टैंडर्ड हॉल का साइज़ होता है। उसके बाद हम लोग आ गए थे डिनर करने के लिए क्योंकि हमारे पास अभी गैस आई नहीं थी, नेक्स्ट डे आने वाली थी गैस। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care and see you in the next vlog. अल्लाह हाफिज़।